लोकसाबा में तो बीजेपी के मज़ोरिटी है तो सीधी बात है वो बिल पास होगा ये बाइल बिल पास भी होना चीए ये सम्विधान से मेरे इसाब से तो उसके जो दिल्ली का स्टेटस है उसके इसाब से है कोई इसमें गलत बात ही मैं तो बार-बार इस बात को उठा रहा आपके इसाब से बिल को आप कैसे आखते हैं जो जो मेरा यह कहना है कि अगर दिल्ली को आपको पावर देनी है तो दिल्ली को पूरा राज्य बनाईए ठीक है यूनिय टरिट्री की तो इतनी ही शक्तियां होती है मुझे कोई दिक्कत नहीं आपको चाहते हैं कि पूरे राजी का धरजा मिले पूरे राजी का धरजा दो ना वो बिल क्यों नहीं ले आते ये तरह साब एंडिये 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 बीजेपी सा मिल के ले आए बिल कर दे भाई आपको अगर इतनी वो है दिल्ली का जो सुरूप है उसके एसाब से ओर्डिनस उनी शक्तियों का बटवारा उसी तरीके से कर रहा है जो दिल्ली की Constitutional Amendment और दिल्ली के Act की मूल भावनाओं में था इसलिए इस बिल को अपोज करना मेरे हिसाब से गलात है अब वो जैसे मैंने कहा कि अकेले केजरिवाल ने पहले दिल्ली को जिस तरीके से बनाया था उसकी पास जैसे देश को बनाया उसने पूरे इंडिया को बना रखा है ओ ठीक है ठीक है ठीक है इस चीज को मैं कोई गंभेक्ता से नहीं लेता हूं अगर आपके इसाब से बिल में कोई दिक्कत नहीं है देखिए संदीब दिख्षित तो MP भी नहीं है कॉंग्रेस पार्टी की जब लीडर्शिप ने फैसला किया है औरिनेंस का विरोध करने के लिए इस बिल का विरोध करने के लिए तो मुझें लगता कि उनका कुछ भी कहना जो इसके कोई Uhh अपकल्द के कॉंग्रेस पार्टी को कुछ था है संदीब दिख्षित को कोई कि पूस्ता ना कोई बाहर पूस्ता तो उनका जो कहना है उसकी कोई वैल्यू नहीं है आप लोग के अनुसार क्या कुछ शस्तिति अभी संख्या बलकुली कर बात प्रेलों इसकी तयारी कर रहें हैं वो सब लोगों के कॉंटेक्ट में हैं और जो पुरा का पूरा पोजीशन का अलाइंस है वो पूरी से जो है इस बिल के विरोध में जो है वोड डालेगा और हमें उमीद है कि हम इसको जो है राज्य सबा में रोक पाएंगे